हेलो फ्रेंड्स पिछले वीडियो वेच असी चक्कर अते उस दे कुछ पागांबारे जानकारी हासिल किती आओ इसे एक लड़ी नू अग्गेवदांदे हुए आज चक्कर अते एक रेखा खंड इनना दे रिलेशन्शिप बारे असी सिख दे हां एक रेखा खंड अते एक चक्कर बारे सोचो जे असी रेखा खंड नू चक्कर दे नजदीक किते बनाओना जोंदे हुए जान चक्कर दे उत्ते तां किस तरह बना सकदे हां ड्रौ कर सकदे हां एहे रेखा खंड बनाओन दे लई तेन तरह दे केसिज पॉसिबल हन पहला केस है कि रेखा खंड PQ, मनलो असी उस दा नाम PQ रख लिया, ते उस नूँ असी जदो बनाया, ता ओहो चक्कर ते नजदीक ता बनाया है, लेकिनों चक्कर नों किसे भी बिंदू ते छू नहीं रहा, मेंस एक साइड ते सरकल बनेया हुया है, अते दूसरे पास से बनेया है PQ रेखा खंड, ता इस तरह असी इसनू कहांगे कि यहे नोन इंटरसेक्टिंग लाइन है, यहे कट नहीं रही चक्कर नों, आओ दूसरी संभावना देख दे हां, असी हुन रेखा खंड PQ नों चकर ते विच्चों दी लंगा रहे हां, मतलब कि यहे रेखा खंड चकर नो बिंदू P अते बिंदू क्या उते कट रही है, इस केस विच असी कहांगे कि रेखा खंड बिंदू P क्या उते चकर नों कट रही है, अते एहे सीकेंट रेखा है, जां काट मी रेखा है, जड़े के चकर नो बिंदू P अते बिंदू क्या उते कट रही है, एक होर संभाव हो सकती है के दित्ती होई रेखा खंड चक्कर नो छूहे ता सही लेकिन केवल एक बिंदूते चक्कर नो पूरी तरह विचाल्यों काट रही है शो नी MIMEEEZ यहiiii رेखा चक्कर दे नस्देक तैं में पर केवल एक बिंदूते ही चक्कर नो छू रही है अज पधी रेखा नो असी स्पर्श रेखा कांदमीं धेते हों। विश्चल राएंट दित्ते हुए चितर विच पहला केस है कि चक्कर अते रेखा आपस वच नहीं मिल रहे। दूसरे चित्तर दे विच रेखा खंड पी क्यों चक्कर दे बिल्कुल विचकारों लंग रही है अते इसनों बिंदू A अते बिंदू B उत्ते मिल रही है अते तीसरा चित्तर है स्पर्ष रेखा दा जित्ते की रेखा खंड पी क्यों चक्कर दे बिंदू A उत्ते मिल रही ह अते साड़े आज़े टॉपी का नुसार असी इस स्पर्ष रेखा अते इस दे गुणा बारे चर्चा करांगे ता असी परिबाशा दे सकते हां के स्पर्ष रेखा ओ रेखा है जेड़ी के चक्कर नों केवल अते केवल एक ही बिंदू ते स्पर्ष करे अधर्वाइस जे उहों चक्कर दे अंदर जांग रही है ता उखो सीकेंट रेखा होवेगी काटमी रेखा होवेगी अते उहों चक्कर दे अंदर जीवा बनावेगी ओ बिंदू जिस बिंदू उत्ते रेखा चक्कर नू स्पर्ष कर रही है मतलब के ओ रेखा दे उत्ते वी बिंदू है अते ओही बिंदू चक्कर दे उत्ते वी स्थित है ता अजेहे सांजे बिंदू नू जेडा के स्पर्ष रेखा अते चक्कर दा सांजा है उस बिंदू नो असी कहांगे point of contact जा स्पर्ष बिंदू किसे दित्ते हुए चक्कर विच केवल एक ही स्पर्ष रेखा बनाई जा सक दी है जेड़ी की एक ही स्पर्ष बिंदू विच्चों लंगेगी किसे भी चक्कर दिया, एक दित्ते हुए बिंदू विच्चों दो स्पर्श रेखावा नहीं लंग सक दिया होण असली स्पर्श रेखा नाल सबंदत थियूरम करांगे थियूरम 1, from any point on a circle, there can be one and only one, tangent मतलब कि एक दित्ते बिंदू विच्चों केवल एक ही tangent line स्पर्श रेखा खिच्ची जा सक दी है और दूसरी पाशाविच इसनों कहांगे the tangent at any point on the circle is perpendicular or normal to the radius through the point of contact मेंज जिस बिंदू ते असी स्पर्श रेखा पढ़ रहे हां उसे बिंदू चों सरकल दे अंदर ले पासे वालनों जदों असी उसदा अर्धव्यास ड्रॉ करिये थां स्पर्श रेखा अते अर्धव्यास दोमें आपस विच पर्पेंडिकूलर हन लंब बनाओ दे हन दे एह स्पर्श रेखा उस बिंदू विच्चों लंग रहे चकर दे अर्धव्यास नाल 90 डिगरी दा कौन बनाओ दी है जां पर्पेंडिकूलर है इस थिवरं दा प्रूफ देखन तो पहला जां अग्गे वदन तो पहला असी एह गल दोहरां दे हां के पर्पेंडिकूल इस दा शोटेस्ट डिस्ट पाव सब तो छोटा रस्ता पर्पेंडिकूलर रस्ता हुन दा है लंब का रस्ता हुन दा है बकी सारे रस्ते लंबे होंगे जेडा 90 डिगरी नल जार या रा हुनदा है वो सब तो छोटा रस्ता हुंदा है अव होण असी इस थिवरंदा हाल देख दे हाँ सोल्यूशन गिवन की है सानू दित्ता होया है एक चक्कर जिसदा की केंदर O है अते उसदे बिंदू P उत्ते एक स्पर्ष रेखा खिची गई है तो प्रूव असी सिद करना है अर्ध व्यास O P परपेंडिकुलर है रेखा खंड X Y जड़ी की स्पर्ष रेखा है जांपी Q मेंस O P परपेंडिकुलर X Y असी तो प्रूव है सिद करना है असी इत्ते आवदेवलों एक कंस्ट्रक्शन कर दे हाँ रचना कर दे हाँ असी रेखा खंड X Y दे उत्ते कोई वी बिंदु क्याउ ले लिया है टेक अ पॉइंट Q on X Y other than P P तो इलावा एक होर बिंदु क्याउ ले लिया है अते इस बिंदुनों केंदर नाल O नाल मिलाया मेंस O क्याउ एक डॉटिड लाइन खिची असी प्रूफ दे हाँ, सबूत वल चल दे हाँ असी देख रहे हाँ के P स्पर्श बिंदु है, point of contact है अते O P चक्करदा अर्ध वियास है, tangent है जदों असी कोई वी बिंदु P तो इलावा लईए रेखा खंड X Y दे उत्ते ता ओहो बिंदु अर्ध वियास तो दूर चला जाएगा मेज O P तो परा जा रहा है जवें के असी क्याउ लियासी अते O दिस रहा है, नजर आ रहा है के ओहो ओपी तो दूर जा रहा है अते हुन ओहो ओ क्याउ जो है चक्करदे बारले पासेवल स्थित है पाव के एहे हुन अर्ध वियास नहीं है बलके अर्ध वियास तो कुझ वड़ा है मैथेमेटिकली असी इसनों लिख सकते हां O क्याउ ग्रेटर देन O P के हे गल्लस पर श्रेखा XY उत्ते बने हर एक बिंदु लई साच साबित होवेगी के O क्याउ ग्रेटर देन O P P जदों के इंदर नाल मिलाया जान्दा है ओ अर्ध वियास है अते इस रेखा उत्ते बनें बाकी सारे मोईंट O P तों अर्ध वियास तों वड़े होणगे पाव के O P सब तो छोटा डिस्टेंस होवेगा सब तो छोटी लंबाई होवेगा अते आसी पहला मिली डिस्कस किता है के परपेंडिकुलर इस दा शोटेंस डिस्टेंस मेंज इत्थे हुन असी सिद्ध कर देता है कि क्योंकि अर्ध वियास O P सब तो छोटा रेखा खंड है इसलिए एहे परपेंडिकुलर रेखा खंड है पाग O P परपेंडिकुलर है X Y दे दोस्तो चक्कर दी इस थियूरम नों सिद्ध करना कोई मुश्किल काम नहीं सी असी सिर्फ एक रचना किती O क्यों अते उसनों गला गला में ची ए साबित कार दित्ता कियो हो O P तो वड़ी होएगी वड़ी है क्यों बिंदो जित्ते भी मर्जी होए रेखा खंड X Y दे उत्ते हर केस विच O P छोटी होएगी अर्दव्यास छोटा होएगा फेर असी कहा कि परपेंडिकुलर इस दा शौर्टेस्ट डिस्टेंस यह लाइन बहुत ज़रूरी है याद रखनी है यही लिखन नालसी सिद्गित्ता के O P अर्दव्यास जो है ओ परपेंडिकुलर है स्पर्श रेखा X Y दे ता इस तरह ए थियूरम तुसी अपनी कोर्स बुक विच भी देखोगे इसनों दुबारा दोहराओ अते लिख के प्रेक्टिस जरूर करो आज दे लई बस इना ही असी अगले वीडियो विच कुछ और थियूरम्स स्पर्श रेखा नालस बंदत लेके आवाँगे ओदोन तक तुसी इस पेज दी अज दे वीडियो दी खूब प्रेक्टिस करो साड़ा अगला वीडियो देखन ली चैनल नो सब्सक्राइब करके बैल दा बटन जरूर दबाओ उसे नाल ही साड़े लेटेस्ट वीडियो दी नोटिफिकेशन तो अड़े को लाएगी